क्षेत्र में बहुत सारा जमीनी विवाद जो है करीब छह महीना साल भर दो साल तक अटका क्यों रहता है?
कैसे?
कैसे देख लीजिए सामने
ये तो कितना दिन पहले आया है? एक महीना डेढ़ महीना पहले आया है।
कितना दिन से
तीन महीना तीन महीना हो गया सर।
दिखाओ तुम तीन महीना पहले आया तो।
तो नहीं आपके पास में रिसीविंग आपके पास में है सर कागज़ है। अभी जो दिया हुआ है।
पहले नहीं आया एक महीना पहले आया।
अगर ये अधिकारी गलत हैं तो इनके संपत्ति का जाँच होना चाहिए। फतेहपुर के पूर्व सीओ विजय कुमार के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा और उनको निलंबित कर दिया गया। पता है ना सर?
मालूम।
मालूम है। तो आप भी थोड़ा संभल के काम कीजिएगा। अभी ये सामने में जो व्यक्ति खड़ी हैं उनका एक समस्या ये है कि कई दिनों से आपके कार्यालय का चक्कर लगाए हैं। जब एक बार एप्लीकेशन लेके आया था तब एप्लीकेशन फेंक के आप बोले थे कि जमीनी विवाद जो विवादित ज़मीन उसका हम ये नहीं करेंगे निष्पादन।
आप कैसे बोल रहे हैं कि फेंक दिया था?
वो बोल रहे थे।
वो बोल रहा है ना?
एक मिनट थोड़ा इधर आइए।
वो वो बोल रहा है ना?
हाँ।
आप कैसे बोल रहे हैं?
वो बोल रहे थे हम उनका उनका जो शिकायत रहेगा आपसे हम पूछेंगे कि नहीं पूछेंगे? क्या कागज़ फेंक दिए थे?
हाँ हाँ फेंक दिए थे।
हाँ सुनाइए।
हम इनको बोल दिए थे कि आपका मापी इसलिए हम नहीं करेंगे कि जब भी मापी करने गया है नापी होगा तो रैती भूमि विवाद है इन लोग के बीच में गोतिया का नापी होगा तो भूमि विवाद बढ़ेगा ठीक है लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम होगा इसलिए उसको स्थगित कर दिए।
तो फिर आप लॉ एंड ऑर्डर अगर समस्या वहाँ पे हो रहा है नापी आप स्थगित कर दिए तो वो ऐसे ही मामला बढ़ता जाएगा। कल होकर दोनों में मर्डर हो जाएगा इसका जवाबदेही कौन होगा सर?
बोल रहा है हमारा अमीन बोल रहा है कि हम मापी किया है। हम बोले इनको अगर आप मापी से संतुष्ट नहीं ये बोलते हैं नहीं किया तो नापी से संतुष्ट नहीं तो का, कानून में है प्रावधान अपील में जाइए।
आप बोल रहे हैं कि अमीन जब नापने के लिए गया तो रोड़ा पत्थर चला जबकि अभी आपके अमीन से हम बात किए हैं बाहर में तो बोला कि नापी के समय कोई रोड़ा पत्थर नहीं चला था अतिक्रमण के समय जब एक डेढ़ महीना बाद जो पहले जो था उसमें रोड़ा पत्थर चला था नापी के समय कोई मामला नहीं हुआ था।
जो भी है जो भी है इसमें मारपीट हुआ इन लोग के बीच में।
पूरे देश में अगर सबसे ज़्यादा विवाद अगर होता है तो वो है जमीनी विवाद। और जमीनी विवाद हर जगह है, हर क्षेत्र में है, हर गाँव में है, हर पंचायत में है। नमस्कार, आप देख रहे हैं मगध लाइव और मैं हूँ समर राठौर। अभी मैं मौजूद हूँ बिहार राज्य के गया ज़िले के फतेहपुर प्रखंड में और ये फतेहपुर प्रखंड कार्यालय है, प्रखंड सह अंचल कार्यालय फतेहपुर गया। और जमीनी विवाद का जो समस्या है फतेहपुर क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा है, लगभग महीने में पंद्रह बीस लोग मारा पीटी करके आते हैं। और जमीनी विवाद को लेकर एक एक धूर को लेकर एक एक इंच को लेकर मार मारा पीटी होता है काटा काटी होता है गाला गाली होता है, उसके कहीं ना कहीं अगर जिम्मेदार होते हैं तो वो है अंचलाधिकारी और उनका कुर्सी। क्योंकि ये लोग दोनों को आपस में लड़वाते हैं, दोनों से पैसा खाते हैं और फैसला कभी नहीं करते हैं। हर प्रखंड, हर हर प्रखंड को यह आदेश दिया गया है, अंचलाधिकारी को यह आदेश दिया गया है कि हर सप्ताह आप थाने में जाकर जनता दरबार लगाइएगा और जनता दरबार में जो है वो निष्पादन कीजिएगा जमीनी विवाद को लेकर। लेकिन कभी ऐसा नहीं होता है। सीओ जो होते हैं वो बैठकर तमाशा देखते हैं और मामला को और बढ़ाते हैं। तो चलिए इसी बात पर आज अंचलाधिकारी से बयान लिया जाएगा और देखते हैं कि क्या होता है। सवाल पूछने पर क्या सीओ साहब हाइपर होते हैं या सही तरीके से जवाब देते हैं? आ जाइए हमारे साथ। अच्छा, ये जो यहाँ सीओ अभी आए हुए हैं लगभग डेढ़ साल से हैं, इनके कार्य से आप लोग खुश हैं?
नहीं सर।
सीओ से सीओ के कार्य से खुश हैं?
जी नहीं सर।
सीओ के कार्य से सीओ के कार्य से खुश हैं आप?
कोई नहीं कहे कोई नहीं कहेगा कोई नहीं कहेगा।
नहीं सर।
सीओ के कार्य से खुश हैं?
नहीं सर।
सीओ से खुश हैं?
नहीं।
सबसे पहले सर परिचय दे देंगे।
ये ऑफ़िस में किस किस खास काम के लिए परिचय?
इसलिए क्योंकि सब जान जाएँगे।
तो हम डेढ़ साल से यहाँ पर हैं सवाल।
अच्छा सर एक जानकारी हमको ये चाहिए था कि अंचलाधिकारी का कार्य होता है। एक मिनट आप लोग बाहर चलिए थोड़ा। बाहर चलिए थोड़ा आप अंदर आइए। अंचलाधिकारी का कार्य होता है जमीनी विवाद का निपटारा करना। ये एक व्यक्ति हैं सर लगातार छः महीना से आपके कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं। इनके बगल में शायद किसी मुस्लिम के साथ कोई मैटर है कल होके अगर दोनों कम्युनिटी में दंगा हो जाता है लड़ाई होता है तो उसका जिम्मेवार कौन होंगे? कई बार चक्कर लगाए हैं सर के पास आप?
सर के पास तो दसों बार हम चक्कर लगा चुके हैं।
सर इसका समस्या पता है सर?
हम्म, नापी हो कर लिया है गया था नामीन। बोल रहा नापी हो गया।
नहीं हुआ है सर हमें अभी तक नापी नहीं हुआ उस समय नापी हुआ था तो आप उसका रिपोर्ट को जो रिजेक्ट कर दिए थे सर।
सरकारी अमीन नापने गया था।
जी हाँ।
गया था नापी करने।
एक मिनट सर सवाल ये है कि सरकारी अमीन जब नापने गया तो उसका रिपोर्ट रिजेक्ट क्यों हुआ या फिर नहीं हुआ ये बताइए।
रिजेक्ट नहीं हुआ और पिटीशन पड़ गया और कुछ और प्लॉट का। तो एक ही बार ना सब क्लियर होगा। और भी एक दो गली का वो पिटीशन पड़ गया है। तो एक ही बार ना सबका नापी एक ही केस में ना सब आएगा वहीं।
कल भी आपको टाइम मिला था सर?
जी हाँ कल भी तो अमीन साहब बोले थे कि जाएँगे।
कल गए?
नहीं नहीं गए।
नहीं गए।
कुछ काम में फंस गए हम तो कल थे नहीं यहाँ। हम उसको दिए हुए हैं लिस्ट बना के कहाँ कहाँ नापी करना है जो सरकारी नापी है। तो इसका भी उसमें था नापी का।
अभी ये सामने में जो व्यक्ति खड़ी हैं उनका एक समस्या ये है कि कई दिनों से आपके कार्यालय का चक्कर लगाए हैं जब एक बार एप्लीकेशन लेके आया था तब एप्लीकेशन फेंक के आप बोले थे कि जमीनी विवाद जो विवादित जमीन उसका हम ये नहीं करेंगे निष्पादन।
आप कैसे बोल रहे हैं कि फेंक दिए थे?
वो बोल रहे थे।
वो बोल रहे हैं ना?
एक मिनट इधर आइए आप।
वो वो बोल रहे हैं ना?
थोड़ा इधर आइए। हाँ।
आप कैसे बोल रहे हैं?
वो बोल रहे थे हम उनका उनका जो शिकायत रहेगा आपसे हम पूछेंगे कि नहीं पूछेंगे? क्या क्या कागज़
हाँ हाँ फेंक दिए थे।
हाँ सुनाइए।
हम इनको बोल दिए थे कि आपका मापी इसलिए हम नहीं करेंगे कि जब भी मापी करने गया है इनका एक गोतिया है नरेश सिंह। मारा पीटी करते हैं रोड़ाबाजी करते हैं ये लोग। थाना को हम भेजे थे सुनिए थाना को हम भेजे थे ठीक है किसी तरह शांत करा के थाना वहाँ से हटा मापी नहीं हुआ। तो ये लोग जैसे और एक नापी के चलते हमको तीन बार चार बार भेजना पड़ा हमें पूछ लीजिए।
एक मिनट सवाल यहाँ पे ये है सर। एक मिनट आप चुप रहिए चुप रहिए आप। अरे आप चुप रहिए। सवाल यहाँ पे ये है कि कोई अभ्यर्थी या कोई स्टूडेंट अगर सड़क पर अपना आ, कुछ काम के लिए निकलता है या आंदोलन करता है तो आप लोग लाठी लेके उसको मारते हैं। प्रशासन उसको लाठी लेके कुत्ते के जैसा मारती है। और अगर कोई रोड़ेबाजी कर रहा था तो आप प्रशासन क्या एक्शन ली वहाँ पे?
इसीलिए हम लोग शांत करवा के हटा दिया। अगर नापी होगा तो रैती भूमि विवाद है लोग के बीच में गोतिया का नापी होगा तो भूमि विवाद बढ़ेगा ठीक है लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम होगा इसलिए उसको स्थगित कर दिया।
तो फिर आप लॉ एंड ऑर्डर अगर समस्या वहाँ पे हो रहा है नापी आप स्थगित कर दिए तो वो इसी मामला बढ़ता जाएगा। कल होकर दोनों में मर्डर हो जाएगा इसका जवाबदेही कौन होगा सर?
बोल रहा है हमारा अमीन बोल रहा है कि हम मापी किया है। हम बोले इनको अगर आप मापी से संतुष्ट नहीं ये बोलते हैं नहीं किया। तो नापी से संतुष्ट नहीं तो का, कानून में है प्रावधान अपील में जाइए।
आप बोल रहे हैं कि अमीन जब नापने के लिए गया तो रोड़ा पत्थर चला जबकि अभी आपके अमीन से हम बात किए हैं बाहर में तो बोला कि नापी के समय कोई रोड़ा पत्थर नहीं चला था अतिक्रमण के समय जब एक डेढ़ महीना बाद जो पहले जो था उसमें रोड़ा पत्थर चला था नापी के समय कोई मामला नहीं हुआ था।
जो भी है जो भी है इसमें मारपीट हुआ इन लोग के बीच में।
आप चुप रहिए। नापी के समय मारपीट नहीं हुआ।
है?
ये आप अगर अमीन का नंबर आप चुप रहिए, अमीन का अगर नंबर है तो आप बात कर सकते हैं।
ठीक है, हम बात कर लेंगे।
आप इनका मामला थोड़ा जल्द से जल्द देख लेंगे, क्योंकि इनको प्रधानमंत्री आवास योजना का पैसा मिला और डेली दो हज़ार रुपये खर्च हो रहा है इनका, ठीक है?
ठीक है।
अपने से देख लेंगे।
और एक चीज़ बताते हैं कि अगर वहाँ पर मारपीट ये लोग करेंगे तो फिर हम लोग सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करेंगे।
एकदम आप जब जिस दिन मारपीट हुआ उसी दिन आपको एफआईआर करना चाहिए था सब लोगों को, जो जो कानून को हाथ में लिए थे। क्या बोल रहे हैं? अच्छा फतेहपुर क्षेत्र में बहुत सारा जमीनी विवाद जो है करीब छह महीना, साल भर, दो साल तक अटका क्यों रहता है?
कैसे?
कैसे देख लीजिए सामने क्या
ये तो कितना दिन पहले आया है? एक महीना, डेढ़ महीना पहले आया है।
कितना दिन से
तीन महीना तीन महीना हो गया सर।
दिखाओ, तुम तीन महीना पहले आया तो।
अभी तो नहीं आपके पास में रिसीविंग आपके पास में है सर कागज़ है। अभी जो दिया हुआ है।
पहले नहीं आया, एक महीना पहले आया।
सर एक महीना पहले तो सर ये वाला उसको दिया हुआ हो गया होगा सर।
चलिए ठीक है, चलिए चलिए बंद कीजिए। इन दोनों का मामला कब तक ये कर लिया जाएगा?
डेट जो नियरेस्ट होगा हम पहले बोल चुके हैं, दे देंगे।
चलिए ठीक है, एक सवाल और है, आपके कार्यालय के बगल में पान खाते हैं क्या सर?
नहीं,
तो वहां पे इतना थूका हुआ कैसे? इसका जवाबदेही कोई किसके ऊपर है? साफ सफाई का जिम्मेदारी कौन लेगा? इतना आपके ऑफिस के बगल में वहां थूक के पूरा एकदम गंदगी फैलाया हुआ है, उसका जवाबदेही किसको
पकड़ाया नहीं है कोई, पकड़ाएगा तो करेंगे कार्रवाई।
पकड़ाएगा?
अब सीसीटीवी नहीं है, काम कार्यरत नहीं।
सीसीटीवी आपका किस लिए लगा हुआ? सिर्फ दिखाने के लिए नहीं है, उसको सफाई थोड़ा करवा लीजिएगा अपने से, ठीक है।
ठीक है जी।
चलिए, ये अंचला अधिकारी हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कार्यालय में बैठे हुए हैं।
जल्दी हमको ढलैया करवा दीजिए।
हाँ हो जाएगा।
नहीं, नियरेस्ट डेट होगा वही देंगे हम,
इनके कहने का मतलब है कि अगर डेट खाली रहेगा जितना जल्दी हो सकता है हम वो करवा देंगे और ये देख लेंगे, नहीं करेंगे आके हमको बताइएगा। अगर ये अधिकारी गलत हैं तो इनके संपत्ति का जांच होना चाहिए। फतेहपुर के पूर्व सीओ विजय कुमार के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा और उनको निलंबित कर दिया गया, पता है ना सर?
मालूम।
मालूम है, तो आप भी थोड़ा संभल के काम कीजिएगा। चलिए, तो ये अंचला अधिकारी हैं, क्या बोल रहे हैं सर? हमको कुछ बोल रहे हैं क्या?
सर यहाँ जो पैसा देता है उसी का काम होता है हमको काम नहीं होता है।
इनका संपत्ति का जांच करवाएंगे, आप चिंता मत कीजिए। ये अंचला अधिकारी थे फतेहपुर में और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने कहा, इन्होंने कहा है कि दोनों का मामला जो है वो जल्द से जल्द हम देख लेंगे। और आपको बता दें कि फतेहपुर के पूर्व सीओ विजय कुमार के ऊपर भ्रष्टाचार का मामला लगा और उनको तत्काल जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है। और ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों का भी संपत्ति का जांच होना चाहिए ताकि पता चल जाए कि भ्रष्टाचार में संलिप्त है कि नहीं है। इसको सेव कीजिए।